नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। घर से बुलाकर निर्मम तरीके से एक व्यक्ति की हत्या। नावकोठी थाना क्षेत्र अंतर्गत पहसारा पश्चिमी में एक व्यक्ति की हत्या। अपराधियों ने घर से बुलाकर ईट पत्थर से कुचल निर्मम हत्या तरीके से हत्या कर दी है। मृतक की पहचान पहसारा पंचायत के निवासी अजय पासवान पिता राधे पासवान के रूप में की गई है। मृतक अजय पासवान लगभग 58 वर्ष का था, जो अपराधी प्रवृत्ति का व्यक्ति था। हत्या के मामले में 20 वर्ष की सजा काटकर कुछ दिन पूर्व जेल से रिहा होकर बाहर निकला था। जानकारी के अनुसार जेल से आने के बाद भी अपराधी प्रवृत्ति हो, के होने के कारण एक महिला के साथ मारपीट किया था। शनिवार को रात्रि में अपराधियों ने मृतक अजय पासवान को घर से बुलाकर ले गया और ईट पत्थर से कुचलकर निर्मम तरीके से हत्या कर दी। हत्या करने के बाद सबको मंदिर के पास फेंक दिया। सुबह जब लोग मंदिर के पास टहलने निकले तो देखा अजय पासवान मरा हुआ था। ग्रामीणों ने इसकी सूचना नावकोठी थाना को दी। जानकारी मिलने के बाद नावकोठी पुलिस घटना स्थल पर पहुंच जांच करने में जुट गई। अनुमान लगाया जा रहा है कि पूर्व रंजिश के कारण अजय पासवान की हत्या की गई है। मृतक की पत्नी भी घर छोड़कर भाग गई। थाना अध्यक्ष परशुराम सिंह ने बताया कि घटना स्थल पर जहां लाश फेंकी गई थी पहुंचकर जांच की और सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल बेगूसराय भेज दिया है। न्यूज प्रेषण तक पोस्टमार्टम से सब आ चुका था और परिजनों के द्वारा उसे दाह संस्कार के लिए ले जाने की तैयारी की जा रही थी। परिजनों ने अभी तक किसी का भी हत्या का आरोप नहीं लगाया है। घटनास्थल पर स्वयं थाना अध्यक्ष परशुराम सिंह, एसआई सुचित कुमार और पुलिस बल के सशस्त्र जवान मौजूद थे। वहीं स्थानीय मुखिया निभा देवी, प्रतिनिधि रामनाथ उर्फ बुड्डुल सिंह, नवीन सिंह, मुकेश सिंह, घनश्याम सिंह सहित अन्य ग्रामीण मौजूद थे। नावकोठी से नवीन कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।